नमस्कार, आज की खास खबरों में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव की वोटिंग के बाद भी आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। कांग्रेस नेता लगातार प्रदेश के shivraj singh chouhan को घेरने का प्रयास कर रहे हैं। एक दिन पहले जहां पीसीसी चीफ कमलनाथ ने सीएम shivraj singh chouhan पर जुबानी हमला बोला था, वहीं अब पूर्व मंत्री jitu patwari और कालापीपल से विधायक कुणाल चौधरी ने भी shivraj singh chauhan पर एक बड़ा आरोप लगाया है। दरअसल कांग्रेस नेता jitu patwari ने प्रदेश के मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan पर आरोप लगाते हुए कहा कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे देवेंद्र प्रताप सिंह का जो वीडियो वायरल हुआ है उसे shivraj singh chauhan ने ही सार्वजनिक कराया है। jitu patwari ने कहा है कि अब केंद्र को shivraj singh chauhan पर भरोसा नहीं है। नरेंद्र सिंह तोमर सीएम ना बने, इसीलिए shivraj singh chauhan ने वीडियो सार्वजनिक कराया। jitu patwari ने कहा है कि भगवान शिवराज की नहीं सुनेंगे, शिवराज प्रदेश को लगातार कर्जदार बना रहे हैं। वहीं पूर्व मंत्री jitu patwari ने कहा है कि shivraj singh chauhan ने मध्य प्रदेश को भ्रष्टाचार का गढ़ बना दिया है। shivraj singh chauhan को करप्शन के लिए भगवान से माफी मांगना चाहिए। jitu patwari ने यह भी कहा कि प्रदेश में कांग्रेस की पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बन रही है। आईबी ने कांग्रेस को 138 सीट मिलने का सर्वे शिवराज को दिया है, लेकिन शिवराज ने आईबी के सर्वे को भी नहीं माना। आईबी के सर्वे में कांग्रेस की सरकार बन रही है, वहीं बीजेपी ने करोड़ों रुपए बांटे लेकिन सरकार नहीं बन पा रही है। वहीं रिपोर्ट में चर्चा करते हुए कांग्रेस के विधायक कुणाल चौधरी ने कहा कि माफिया तंत्र सरकार चला रहे हैं और सरकार में बैठे लोग उनके टुकड़ों पर पल रहे हैं और उन्हें संरक्षण दे रहे हैं। सरकार ने माफिया तंत्र के द्वारा कर्मचारी की हत्या कराई है। इसका जवाब 3 तारीख के बाद प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद मिलेगा। सरकार बदल रही है और ये जो माफिया तंत्र है और इनको संरक्षण देने वाले नेता जेल की सलाखों के पीछे होंगे। मध्य प्रदेश में हर तरह का माफिया इनके राज में फल फूल रहा है। पहले विधायक खरीदी और अब चुनाव का खर्चा इन्होंने माफियाओं से ही निकाला है। shivraj singh chauhan माफिया के दम पर ही विधायक खरीदते हैं। सरकार को जिन रेत ठेकों से 1200 करोड़ मिले थे उसे अब आधे कर दिए गए हैं। वहीं शराब माफिया जो लोगों की हत्या कर रहे हैं उन्हें ये संरक्षण दे रहे हैं। एक दिन पहले ही पीसीसी चीफ कमलनाथ ने शहडोल में हुई पटवारी की हत्या को लेकर सीएम shivraj singh chauhan पर गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं पीसीसी चीफ कमलनाथ ने ट्वीट कर लिखा था कि शहडोल में रेत माफिया द्वारा अवैध खनन रोकने गए पटवारी प्रसन्न सिंह को ट्रैक्टर से कुचलकर मार देने का जघन्य वारदात सामने आया है। यह पहला मौका नहीं है जब मध्य प्रदेश में रेत माफिया ने इस तरह के किसी सरकारी व्यक्ति को कुचलकर मार दिया हो। मध्य प्रदेश में shivraj singh chauhan के दौरान पनपा भ्रष्टाचार और घोटालों के कारण यह स्थिति बनी है।